हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल स्वादिष्ट चूल्हा में। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ हमारे उत्तराखंड के कुमाऊं में बनाई जाने वाली भट्ट के आटे की एक रेसिपी। यहाँ पर हमें चाहिए भट्ट का आटा। तो ये भट्ट का आटा आप देख सकते हैं हमने लिया हुआ है और हमने इसको अच्छे से पहले छान लेना है छन्नी से, जिससे आटा छानते हैं। तो उसके बाद जो है हमने इसमें रेगुलर मसाले जो है ऐड किए हैं, जैसे हल्दी, धनिया, गरम मसाला और नमक। ये सब हमें इसमें जो है अच्छे से मिक्स कर लेना है। और अब इसके बाद हम जो है भटके आटे को गूँधेंगे। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए हमें जो है इसको गूँध लेना है। गूँधने में थोड़ा हाथों में ये चिपकता है क्योंकि बिल्कुल बारीक होता है ये। जो काले भट्ट होते हैं उसी का जो है ये आटा होता है, ये मार्केट में मिलता है। उसी का पीस के जो है आटे, जैसे गेहूं का आटा होता है उसी तरीके से भट्ट का आटा भी मार्केट में मिलता है। तो देखिए इस तरीके से ये गूँथ के तैयार है, आप देख सकते हैं इसका कलर। ये देखिए अब यहाँ पर हमारा आटा गुथ चुका है और इसमें हम थोड़ा सा इसको अच्छे से छान कर भट्ट को इसमें थोड़ा बाहर से इसके एक लेयर सी आउटर सी बना लेंगे, क्योंकि ये हाथों में काफ़ी जो है बारीक चिपचिपा सा होता है तो हाथों में काफ़ी चिपकता है। अब देखिए हमारा हो चुका है। अब हम करेंगे इसके जो है हमें बनाने हैं, ये देखिए इस तरीके से हमें हाथों से जो है इस तरीके से हम इसको बना सकते हैं। ये देखिए लंबे लंबे से ये इस शेप में हमें जो है फिंगर शेप में इस तरीके से हमें बना लेने हैं। ये देखिए, और फिर हल्का हल्का इसमें बीच में ऑयल भी हमें लगा लेना है ताकि जो हमने ये फिंगर्स से जो हम बनाए हैं तो ये हमारे सूखे ना। तो इस तरीके से हम बना लेंगे। ये देखिए, तो अब हम जो हमारा थोड़ा और आटा बचा हुआ है दूसरे तरीके से चिप्स इसके बना सकते हैं चिप्स शेप में। तो उसके लिए जैसे हम इसको पहले बेल लेंगे और ऑयल लगाते हुए इसको बेल लेना है क्योंकि ये चिपकता भी है। ये देखिए, तो इस तरीके से ये देखिए अब हम इसको चाकू से जो है चिप्स के शेप में हम इसको कट हमें कर लेना है। ये देख सकते हैं आप, ये देखिए इस तरीके से चिप्स के शेप में हमें इनको कट करके अलग-अलग पीसेस में इनको निकाल लेना है। तो चाहे आपको जो भी शेप पसंद हो, कोई भी शेप में आप बना सकते हैं। तो हमने चिप्स शेप में ही बना दिए हैं और फिंगर शेप में भी हमने इनको बना दिया है। और इधर अब दोबारा से हम जो है यहाँ पे थोड़ा आटा छानेंगे।
इससे जो है हम भट्ट के आटे का जो है घोल हम तैयार करेंगे। और थोड़ा सा इसमें हमने गेहूं का आटा भी मिलाया है, तो इसका हम घोल बनाएंगे। और इधर हम जो है ये जो हमने फिंगर शेप में जो हमने यहाँ पे बनवा बनाए थे, तो इनको हमें गरम ऑयल में अच्छे से फ्राई होकर इनको हमें कर लेना है। देखिए देखिए इस तरीके से जो है हमें इनको फ्राई कर लेना है। ये जो हमने चिप्स शेप के भी किए थे, काटे थे, देखिए इस तरीके से भी, ये देखिए। तो इन सभी को हमें तेल में अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो ये जो ये रेसिपी है इसका नाम है मिर्चुला भात। तो मिर्चुला हम बनाने वाले हैं, इनको मिर्चुला बोला जाता है। तो ये जो हमारे भट्ट के आटे की जो है चिप्स या मिर्चुला जो है तैयार हैं। अब देखिए, अब जो यहाँ पर हमने जो भट्ट का आटा हमने अलग से छाना था दोबारा से, उसका हमें जो है पतला जो है घोल तैयार कर लेना है, पानी मिला मिलाते हुए। ये देखिए, तो इसमें हमारा भट्ट का आटा है और थोड़ा सा बिल्कुल आटा हमने लिया हुआ है, रोटी बनाने वाला आटा। ये देखिए पतला घोल जो है हम इस तरीके से तैयार कर लेंगे इसका। तो ये बहुत स्वादिष्ट रेसिपी होती है, थोड़ा बनाने में इसमें समय लगता है, लेकिन स्वादिष्ट होने के साथ ही साथ हेल्दी तो है ही ये। तो देखिए यहाँ पर ऑयल हमारा गर्म हो चुका है, इसमें हमने धनिए का तड़का लगाया है और साथ ही साथ जीरे का इसमें हमने तड़का लगाया है। और अब हम इसमें डालेंगे जो भी हमारे मसाले नॉर्मल होते हैं, हल्दी, धनिया, गरम मसाला। देखिए ये चीज़ें हमने डाल ली हैं। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पे नमक ऐड कर लेना है। देखिए इस तरीके से। अब जो हमने जो हमने ये भट्ट का जो हमने घोल तैयार किया था वो हम इसमें ऐड करेंगे। थोड़ा पानी डाल लिया मसालों में, मसाले हमारे फ्राई हो चुके हैं। मिर्च डाल सकते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब मसाले फ्राई होने के बाद हम भट्ट का घोल यहाँ पे डाल लेंगे, जो भट्ट के आटे का हमने घोल तैयार किया था। देखिए देख सकते हैं बहुत इसमें अभी से इसमें अच्छी खुशबू आने लगती है। ये देखिए बहुत स्वादिष्ट जो है रेसिपी है। थोड़ा बनाने में समय लगता है और लेकिन बहुत स्वादिष्ट है और शरीर के लिए भट्ट तो वैसे भी बहुत अच्छा होता है। ये देखिए तो इस तरीके से अच्छे से जो है इसको हमें मिक्स कर लेना है और ये पकने में समय लेता है। और जब ये उबलने लगे तो हमने जो ये फ्राई किए थे चिप्स से, तो इनको हमें इसमें ऐड कर लेना है। और ये पकने में अराउंड फोर्टी टू फिफ्टी मिनट हमें लो टू मतलब मीडियम फ्लेम में हमें इसे पकाना है। तो देख सकते हैं ये हमारा मिर्चुला जो है इस तरीके से हमारा मिर्चुला तैयार हो जाएगा। तो लोहे की कढ़ाई में बनाया जाता है, लोहे में ही इसका ज़्यादा स्वाद आता है। ये देख सकते हैं अभी पक रहा है हमारा मिर्चुला। तो around thirty to forty minutes medium low में, मीडियम फ्लेम में पकाना है और यहाँ पे हमारा रेडी हो चुका है। और लास्ट में वही धनिया पत्ती से हमें इसको सर्व करना है। देखिए ये हमारा स्वादिष्ट मिर्चुला तैयार है। तो ये दिन में जो है जैसे चावल हम बनाते हैं तो उसके साथ ये बनाया जाता है। तो ये देखिए रेडी है हमारा मिर्चुला भात। तो एक बार आप भी ट्राई करिए, कैसा लगता है बताइएगा ज़रूर। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो इसको लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। तो मिलते हैं नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक thank you.